जय श्री राम प्रेमी भक्तों, आज्ञा चक्र पर ध्यान करते समय अलग अलग रंग क्यों दिखाई देते हैं? भक्तों, प्रश्न बहुत अच्छा है, लेकिन आप ध्यान से सुनिएगा और अपने जीवन में उतारने का प्रयास ज़रूर करें, क्योंकि ज़्यादातर लोग क्या क्या करते हैं, पढ़ लेते हैं, सुन लेते हैं और उसका प्रैक्टिकल नहीं करते हैं, तो उसको उनको कुछ नहीं मिलता है। जो निरंतर किसी चीज़ को सुनते हैं या पढ़ते हैं और लगातार अपने जीवन में उतार लेते हैं तो वास्तव में उनको वह मिल जाता है जो उन्हें चाहिए। तो बंधु, अब टॉपिक पे आते हैं। <clears throat> ध्यान तो सभी करते हैं, लेकिन आज्ञा चक्र पर जब ध्यान करते हैं तो आज्ञा चक्र हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण चक्र है और इसमें जब ध्यान करते हैं तो बहुत कुछ होता है। बहुत से लोगों को तो स्पंदन होता है, चुभन होती है, कंपन होता है। तो बंधुओं, ये संकेत हैं कि आपका चक्र जागृत होने वाला है। लेकिन इसके बाद में जब हम आज्ञा चक्र का ध्यान करते ही रहते हैं, करते ही रहते हैं, तो हमें कुछ रंग बिरंगे ऐसे रंग दिखाई देते हैं जो हमें बाहर की दुनिया में नज़र नहीं आते हैं। रंग तो होते हैं, लेकिन वह रंग नहीं होते हैं जो हमारे संसार में होते हैं। वह प्राकृतिक होते हैं और जो रंग वो प्राकृतिक होते हैं वो कहाँ से आते हैं? वह जो हमारे अंदर सहस्रार चक्र में परम प्रकाश है, जो परमात्मा ब्रह्म के रूप में बैठा हुआ है, वो हमें थोड़ा सा इशारा देता है, थोड़े संकेत देता है कि इतने रंग हैं। लेकिन हम क्या करते हैं, उन रंगों को देख करके यह समझ लेते हैं कि बस यही रंग है, इसके आगे कुछ नहीं है। तो जो हमारे अंदर सहस्रार चक्र में जो परम प्रकाश है, जो स्वयं परमात्मा है, उसको हम देख नहीं पाते हैं, उससे हम वंचित रह जाते हैं। तो बंधुओं, वही सब कुछ है और वही से ये जो रंग है ये हमें दिखाई देने लगते हैं। परमात्मा हमें संकेत करता है कि इन रंगों में मुझे पहचानो। तो उसमें बहुत से साधक जो उच्च श्रेणी के होते हैं वह उस परम प्रकाश को भी पहचान लेते हैं, बाकी रंगों को छोड़ देते हैं और वो केंद्र बिंदु जो होता है जिसको परम प्रकाश कहा गया है, तो उसको देखने के लिए वह समझ जाते हैं कि हमें यहाँ पहुँचना है। तो यह संकेत भी हमें मिलता है, लेकिन यह संकेत हमें तभी मिलता है जब हम आज्ञा चक्र पर और लगातार ध्यान करते ही रहते हैं। तो इन चक्रों को जब हम पार कर जाते हैं और आज्ञा चक्र पर पहुँच जाते हैं तब ऐसा होता है, उससे पहले ऐसा कुछ नहीं होता है। तो इन रंगों में आप उलझे नहीं, उन रंगों में आप उस परम प्रकाश को ढूंढें तो वह परम प्रकाश आपको मिल सकता है। और जब उस परम प्रकाश से आप लगातार जुड़ जाएंगे, लगातार आज्ञा चक्र पर ध्यान करते रहेंगे, तो बंधु ऐसा हो नहीं सकता कि आप परमात्मा के उस स्वरूप को, परमात्मा के उस परम प्रकाश को ना देख सकें। हमारे संतों ने ऐसा ही किया है और आज्ञा चक्र पे ही ध्यान करके ये सब देखा गया है। और जो भी कुछ है वह आज्ञा चक्र में ही है। उसको दसवां दरवाज़ा भी कहते हैं, तीसरा नेत्र भी कहते हैं, क्योंकि वहीं पर परमात्मा का दरवाज़ा है। उसको खुलने के बाद ही हम अंदर प्रवेश करते हैं। तो आशा करते हैं कि आप समझ गए होंगे कि अलग-अलग रंग क्यों दिखाई देते हैं और वह क्या होते हैं और क्या संकेत उनसे मिलता है।
सर अभी रुको, अभी थोड़ा सा अभी तो हमारे बता देंगे।
अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं।
जी।
जय श्री राम।